तो आज मैं पोहे से बनाने वाली हूँ एकदम crispy snacks की रेसिपी। खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने पोहा ले लिया है। पोहे को हम मिक्सर जार में अच्छे तरीके से लेके पीस लेंगे। यहाँ पर पाउडर कर लेंगे पीस के। तो ये देखिए, मैंने पोहे का पाउडर कर लिया है। और गैस पर रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में यहाँ पर डाल देंगे पानी। पानी डालने के बाद एक चम्मच यहाँ पर मैंने ऑयल डाला है। अब इसे हम पोहे का जो पाउडर तैयार किया हमने, इसे हम धीरे धीरे डालते जाएंगे और एक हाथ से कंटिन्यू चलाते जाएंगे। तो ये देखिए धीरे धीरे डालना है, धीरे धीरे आपको चलाते रहना है। अगर आप छोड़ देंगे ना तो क्या होगा, ये पानी एब्जॉर्ब कर लेगा एक एक जगह पे और इकट्ठा हो जाएगा तो गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा डालते रहिए, थोड़ा थोड़ा आप इसे चलाते रहिए एक हाथ से। तो ये देखिए अच्छे तरीके से हम एकदम मिक्स करेंगे पानी में। तो देखिए पानी एकदम एब्जॉर्ब कर लिया है पोहा। अब यहीं पे डालेंगे फ्रेंड्स उबले हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू डाल दिया मैश करके। तो शिमला मिर्च डाल रही हूँ बारीक काट के, बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। यहाँ पर नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। एक पिंच जीरा डाल देंगे। यहाँ पर एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल रही हूँ। हरा धनिया काट के डाल देंगे और अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है फ्रेंड्स। अब इसे हम अच्छे, अच्छे तरीके से मिक्स करना है सारी चीज़ों को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। पोहा एकदम नरम हो चुका है क्योंकि गर्म पानी था एकदम। तो ये देखिए इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने अच्छे तरीके से एकदम मिक्स कर लिया है। ये पोहे का snacks बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी लगता है, बड़ों से लेके बच्चों तक को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने गैस से नीचे उतार लिया है। ये थोड़ा हल्का ठंडा हो चुका है। तो ये देखिए अब यहाँ पर क्या करेंगे, पहले हाथों से अच्छे तरीके से यहाँ मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हमें छोटे-छोटे यहाँ पर रोल टाइप के बनाने हैं हमें। आप कोई से भी गोल गोल भी बना सकते हैं, छोटे बड़े साइज़ में आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं छोटे-छोटे रोल बना रही हूँ इस तरीके से। तो ये देखिए इस तरीके से मैं रोल बना कर रख लूँगी। तो फटाफट आप इस तरीके से रोल बना लीजिए। तो ये देखिए बहुत आसानी से ये बन जा रहा है। तो यहाँ पर इसी तरीके से मैं सारे बना कर रख लूँगी। तो यहाँ मेरा बेबी जो है बहुत परेशान करता है, सच में जब भी मैं रेसिपी बनाती हूँ बहुत परेशान करता है। तो यहाँ पर देखिए बन गया है। अब बनने के बाद यहाँ पर मैंने दो प्लेट में रखा है क्योंकि एक प्लेट का जो है वाइट वाला मैं यहाँ पर स्टोर करूँगी। ये आप आठ से दस दिन तक भी स्टोर करके फ्रोज़न करके आप इसे बनाकर खा सकते हैं। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा।
तो यहाँ पर फटाफट ऑयल एकदम गर्म कर लिया है। फटाफट गर्म ऑयल में हम इसे डाल देंगे। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, आपको ऑयल एकदम हाई टेम्परेचर पे गर्म करना है, स्लो में नहीं करना है। ये क्या होगा ना, टूट जाएगा नहीं ऑयल में डालने के बाद। और इसे डालते ही बिल्कुल टच नहीं करिएगा जब तक ये नीचे से क्रिस्पी नहीं हो जाए। क्रिस्पी होने के बाद ही आप इसे चलाइएगा। तो ये देखिए, चलाते हुए हम अच्छे तरीके से एकदम क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे इसे। तो यहाँ पर ये फ्राई हो चुका है, मैं आपको निकाल कर दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, कलर चेंज हो चुका है, एकदम ऊपर से क्रिस्पी दिख रहा है, अंदर से भी एकदम सॉफ्ट है। कुछ इस तरीके से आप snacks बनाकर रेडी कर लीजिए। मैं दूसरा बैच भी इसे फ्राई कर लेती हूँ इसी तरीके से। यहाँ पर हम प्लेट में निकाल देंगे फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं हरी चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये लीजिए, हमारा क्रिस्पी सा snacks बनकर बिल्कुल रेडी है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। तो ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और पोहे और आलू से बनकर तैयार हुआ है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो फ्रेंड तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इतनी मेहनत से बनाया तो मैं ज़रूर खाकर ट्राई करूँगी। सच में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है फ्रेंड्स। वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स.